Hey everyone, welcome to NK Pharma. तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग Non aqueous titration पढ़ने वाले हैं, जो फार्मास्यूटिकल एनालिसिस के UNIT-2 में आती है। UNIT-2 में अगर आपने सिलेबस देखा हो तो UNIT-2 में हमें दो चीज़ें पढ़नी होती है, acid base titration and non aqueous titration. तो हमने Acid Base Titration पढ़ लिया है, अब हम लोग Non aqueous titration पढ़ेंगे, उसके बाद UNIT-2 हमारी कंप्लीट हो जाएगी। सबसे पहले देखते हैं हम लोग Non aqueous titration की नीड क्यों है। Non aqueous titration यानी कि इसमें जो सॉल्वेंट यूज़ होगा वो नॉन एक्वस होगा, वाटर नहीं होगा। वाटर एक्वस सॉल्वेंट होता है, तो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट इसमें यूज़ होगी जो नॉन एक्वस सॉल्वेंट है। सबसे पहले वीक एसिड जो और वीक बेस का हम लोग जब टाइट्रेशन करते हैं, अगर वाटर के साथ टाइट्रेशन करेंगे तो उसमें क्या होगा, दो प्रॉब्लम में देखने को मिलेगी। वो दो प्रॉब्लम ना हो इसलिए हम नॉन एक्वस सॉल्वेंट यहाँ यूज़ करते हैं। दो प्रॉब्लम क्या होती है, सबसे पहली प्रॉब्लम होती है अगर वाटर के साथ करते हैं तो टाइट्रेंट वाटर के साथ इंटरेक्ट कर लेता है, ये पहली प्रॉब्लम है। दूसरी प्रॉब्लम है वीक एसिड या वीक बेस वाटर में वेरी लेस सॉल्यूबल होता है, इस वजह से भी हम वाटर का यूज़ नहीं करते हैं। और जो एंड पॉइंट होती है उसके डिटेक्शन में भी प्रॉब्लम होती है अगर हम वाटर के साथ इसका टाइट्रेशन करते हैं तो। यहाँ ध्यान रखना वीक एसिड या वीक बेस के लिए हम लोग बोल रहे हैं। सो Non aqueous titration किसके लिए करते हैं, weak acid and weak base के लिए, और सॉल्वेंट यूज होता है non aqueous. Non aqueous acid base titration is performed to eliminate two problems encountered during the aqueous titration of weakly acidic या वीकली बेस। देखो वही बोल रहा है जो मैंने बताया कि हम लोग क्यों कर रहे हैं Non aqueous titration, क्योंकि जब हम लोग एक्वस टाइट्रेशन करते हैं वीकली एसिड या वीकली बेस में तो हमें दो प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अब दो प्रॉब्लम क्या है, फर्स्ट प्रॉब्लम है interaction of titrant with water, second है poor solubility of weak acid या weak base analyte in water, मैंने जो बताया पहले ही। सेकेंड डेफिनेशन क्या है हमारी, Non aqueous titration are the titration in which weakly acidic या basic substance are carried out using non aqueous solvent to get sharp end point. ये डेफिनेशन किसके लिए है, अगर पूछे कि Non aqueous titration क्या होती है तो हम लोग ये डिफाइन कर लेंगे। अब कुछ पॉइंट देखते हैं Non aqueous titration के लिए। Organic solvents are used instead of water, इसमें हम लोग ऑर्गेनिक सॉल्वेंट यूज़ कर रहे हैं। सेकेंड पॉइंट है जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखना है, the moisture content in non aqueous titration should not be more than 0.05%, यानी moisture content non aqueous titration में 0.05% से ज़्यादा होना ही नहीं चाहिए। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। And moisture and carbon dioxide are to be avoided in non aqueous method. इस टाइट्रेशन में हमें मॉइस्चर एंड CO2 ज़्यादा से ज़्यादा अवॉइड करना चाहिए।
नेक्स्ट पॉइंट है हमारी Non aqueous titration is used in determination of hydrophobic drug. Hydrophobic drug in the sense weak acid या वीक बेस की जो ड्रग होगी उसके डिटर्मिनेशन में Non aqueous titration का यूज़ किया जाता है। एग्जाम्पल है इसकी डायूरेटिक्स, फिनोबार्बिटोन। नेक्स्ट पॉइंट है हमारी Non aqueous titration is the form of acid base titration. हम लोग जानते ही है इसलिए एसिड बेस टाइट्रेशन है कि, क्योंकि इसमें वीक एसिड या वीक बेस यूज़ कर रहे हैं, but in which used organic solvent in place of water. लेकिन इसमें वाटर यूज़ नहीं कर रहे हैं सॉल्वेंट के रूप में, इसमें ऑर्गेनिक सॉल्वेंट यूज़ कर रहे हैं जिसको नॉन एक्वस सॉल्वेंट बोल रहे हैं। तो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट जो होगी वो होगी glacial acetic acid. Again very very important point, glacial acetic acid हमें याद रखना है यहाँ पे ऑर्गेनिक सॉल्वेंट। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग types of non aqueous solvent. Again this is very important क्योंकि अगर नॉन एक्वस टाइट्रेशन से अगर क्वेश्चन आते हैं कहीं से तो वो यहाँ से आते हैं सात नंबर में क्वेश्चन। सबको डिफाइन करना होता है हमें एक एक करके और सबके एग्जाम्पल भी लिखने होते हैं, तो इसे अच्छे से याद कर लेना एंड रिवाइज कर लेना। तो types of non aqueous solvent देखते हैं, तो ये पांच टाइप के होते हैं नॉन एक्वस सॉल्वेंट, फाइव टाइप्स के होते हैं। पहला होता है एप्रोटिक सॉल्वेंट, सेकेंड होता है प्रोटोजेनिक सॉल्वेंट, थर्ड होती है प्रोटोफिलिक सॉल्वेंट, फोर्थ होती है एम्फोप्रोटिक सॉल्वेंट एंड फिफ्थ होती है हमारी लेवलिंग सॉल्वेंट। इसमें लेवलिंग सॉल्वेंट पे दो नंबर पे अलग से भी क्वेश्चन आते हैं, लेवलिंग सॉल्वेंट को डिफाइन करना होता है, तो सारे पॉइंट को अच्छे से क्लियर कर लेना और अच्छे से समझ लेना। सबसे पहले देखते हैं एप्रोटिक सॉल्वेंट क्या होती है। एप्रोटिक नाम से ही क्लियर है, एप्रोटिक इन द सेंस कि ये नेचर में इनर्ट होता है। Aprotic solvents are inert in nature. Second point है it acts as a catalyst in non aqueous titration. Non aqueous titration में जब हम लोग करते हैं तो ये कैटलिस्ट के तरह एक्ट करता है। एग्जाम्पल है इसका chloroform, carbon tetrachloride, benzene, toluene, ये इसके एग्जाम्पल है जिसे याद रखना है एप्रोटिक सॉल्वेंट के एग्जाम्पल। अब देखते हैं characteristic feature of aprotic solvent. सबसे पहला है इट डजेंट एक्सेप्ट या डोनेट प्रोटॉन। ना तो ये प्रोटॉन को एक्सेप्ट करता है ना तो डोनेट करता है। क्यों? क्योंकि ये एप्रोटिक है, ये इनर्ट है, इसलिए। सेकेंड पॉइंट है it fails to undergo reactions with acid and base. क्यों? क्योंकि ये इनर्ट है, इसीलिए ये कोई रिएक्शन नहीं करता है एसिड या बेस में। सेकेंड देखते हैं प्रोटोजेनिक सॉल्वेंट। प्रोटोजेनिक यहाँ भी नाम से क्लियर है, प्रोटो प्रोटॉन जेनिक यानी कि ये प्रोटॉन को डोनेट करता है। Protogenic solvents are acidic in nature and it donates proton. Acidic है इसका मतलब ये है कि वो प्रोटॉन को डोनेट करता है। According to Bronsted Lowry theory, Lowry theory के अकॉर्डिंग यही था कि एसिड वह है जो कि प्रोटॉन डोनेट करता है, तो प्रोटोजेनिक सॉल्वेंट क्या करेगी, प्रोटॉन को डोनेट करेगी। Protogenic solvents donate the proton and increase the strength of weak base. ये जो सॉल्वेंट है, इस सॉल्वेंट का यूज़ हम लोग वीक बेस ड्रग के लिए करते हैं। This solvent is use for weak base drug. Weak base drug के लिए इस सॉल्वेंट का यूज़ क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ड्रग नेचर में बेस है, इसलिए सॉल्वेंट का नेचर कैसा होना चाहिए, एसिडिक होना चाहिए, अपोजिट होना चाहिए। इसीलिए प्रोटोजेनिक सॉल्वेंट यानी कि एसिडिक सॉल्वेंट का यूज़ वीक बेस ड्रग के लिए कर रहे हैं। इसके एग्जाम्पल है hydrochloric acid, sulphuric acid and acetic acid. Third solvent है हमारी प्रोटोफिलिक सॉल्वेंट। यहाँ भी नाम से क्लियर है, प्रोटो प्रोटॉन, फिलिक, फिलिक मतलब लविंग, यानी ये प्रोटॉन को एक्सेप्ट करता है, प्रोटॉन लविंग है। लविंग है तो वो बेसिक होगा नेचर में। बेस क्या कर रहा था, प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर रहा था, इसलिए protophilic solvents are basic in nature. क्यों? क्योंकि they accept protons. This solvent is used for weak acid drug. Example है liquid ammonia, amine, ketone, pyridine, DMF. Fourth solvent है हमारी एम्फीप्रोटिक सॉल्वेंट। यहाँ भी नाम से क्लियर है, एम्फीप्रोटिक यानी कि ये दोनों नेचर का होगा, एसिडिक भी होगा और बेसिक भी, दोनों नेचर का होगा। Solvent that act as protogenic या प्रोटोफिलिक, यानी कि बेस या फिर एसिड, दोनों के तरह जो एक्ट करेगा वो एम्फीप्रोटिक सॉल्वेंट कहलाएगा। एग्जाम्पल है glacial acetic acid. Fifth solvent है हमारी लेवलिंग सॉल्वेंट। यहाँ इस टर्म पे ध्यान देना है, लेवलिंग का मतलब क्या होता है? Levelling mean same dissociation constant, जिसका भी डिसोसिएशन कांस्टेंट सेम होगा उसको बोलेंगे ये लेवलिंग सॉल्वेंट है, और जिसका डिसोसिएशन कांस्टेंट अलग होगा, डिफरेंट डिफरेंट होगी, उसको डिफ्रेंशिएटिंग बोलेंगे। डिफ्रेंशिएटिंग और लेवलिंग दो टर्म होती है जिसे समझना है हमें। वाटर एसिड या बेस दोनों के तरह एक्ट करता है, इसीलिए ये स्ट्रॉन्ग एसिड एंड बेस पे लेवलिंग इफेक्ट शो करता है। जब हम लोग स्ट्रॉन्ग एसिड को या बेस को वाटर के साथ ऐड करेंगे तो उनका जो डिसोसिएशन कांस्टेंट होगा वो लगभग सेम होगी, इसीलिए लेवलिंग सॉल्वेंट की तरह एक्ट करता है यहाँ पे वाटर, किसके किसके साथ? स्ट्रॉन्ग एसिड एंड बेस के साथ। इसको कैसे डिफाइन करेंगे? Because water can act as an acid या base, so it has a levelling effect on strong acid and base. Second point है, levelling effect refers to the effect of solvent on the properties of acid and bases.
When we add H B R H I H C L in water, ये सारे क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड है। H B R H I H C L strong acid है। जब इनको वाटर में डिजोल्व करते हैं, वाटर किसके तरह एक्ट करता है, वीक बेस के तरह भी एक्ट करता है। तो यहाँ स्ट्रॉन्ग एसिड ले रहे हैं तो एच टू ओ को मानेंगे कि ये वीक बेस के तरह यहाँ पे एक्ट कर रहा है एसिड के साथ। वाटर यहाँ बेस के तरह एक्ट कर रहा है, इसीलिए ये स्ट्रॉन्ग एसिड से प्रोटॉन को एक्सेप्ट करेगा। इसीलिए क्या होगा, यहाँ पे H three O plus produce होगी, हाइड्रोनियम आयन। उसके बाद इसमें डिज़ोल्व करने के बाद सबकी जो एसिडिटी होगी वो इक्वल हो जाएगी, इसलिए इसका डिसोसिएशन कांस्टेंट सबका इक्वल होगा, यानी कि वन होगा। इसीलिए यहाँ पे वाटर किसके तरह एक्ट कर रहा है, लेवलिंग सॉल्वेंट के तरह एक्ट कर रहा है। आप अगर जब इसे एक्सप्लेन करो तो आप ऐसे यहाँ पे ड्रॉ करके एक्सप्लेन कर सकते हो। अब इसी स्ट्रॉन्ग एसिड को किसी और सॉल्वेंट में डाल कर देखते हैं, वाटर के अलावा किसी और सॉल्वेंट में डाल कर देखते हैं और देखते हैं कि वो सॉल्वेंट किसकी तरह एक्ट करता है, लेवलिंग सॉल्वेंट की तरह एक्ट करता है कि नहीं। तो यहाँ हम लोग एसिटिक एसिड ले रहे हैं। एसिटिक एसिड वीक एसिड होता है, तो स्ट्रॉन्ग एसिड को वीक एसिड यानी कि weak solvent C H three C double O H acetic acid है जो कि वीक एसिड है, तो इसके अंदर डाल रहे हैं स्ट्रॉन्ग एसिड को, तो देखते हैं कि ये सॉल्वेंट किसकी तरह एक्ट करता है। क्योंकि देखो स्ट्रॉन्ग एसिड है ये सारे और ये वीक एसिड है, तो वीक एसिड है, एसिड है तो ऑफकोर्स एच प्लस ये भी डोनेट कर रहा है। इस सॉल्वेंट के पास ऑलरेडी H प्लस आयन है, इसलिए ये स्ट्रॉन्ग एसिड से और H प्लस नहीं लेना चाहेगा। इसके पास प्रोटॉन ऑलरेडी है, तो इसमें जो डिज़ोल्व कर रहे हैं एसिड, स्ट्रॉन्ग एसिड, तो वो उससे नहीं लेगा प्रोटॉन, इसलिए इनका क्या होगा, अलग-अलग डिसोसिएशन कांस्टेंट होगा। डिसोसिएशन कांस्टेंट सबका अलग होने की वजह से यहाँ पे जो एसिटिक एसिड है सॉल्वेंट, वो लेवलिंग सॉल्वेंट की तरह एक्ट नहीं करेगा, तो यहाँ पे ये डिफ्रेंशिएटिंग सॉल्वेंट की तरह एक्ट करेगा। नेक्स्ट पढ़ते हैं हम लोग role of acetic anhydride in non aqueous titration. Acetic anhydride का यूज़ हम लोग Non aqueous titration में आखिर क्यों कर रहे हैं? इसका यूज़ करते हैं वाटर को रिमूव करने के लिए। ऑर्गेनिक सॉल्वेंट का यूज़ जो हम लोग कर रहे हैं Non aqueous titration में, उसमें अगर वाटर प्रेजेंट है, मॉइस्चर प्रेजेंट है, तो उसको रिमूव करने के लिए एसिटिक एनहाइड्राइड का यूज़ किया जाता है। Acetic anhydride are use to remove the water from organic solvent. Water in the sense moisture को रिमूव करने के लिए।
अब देखते हैं advantage of non aqueous titration. Non aqueous titration का use weak acid and weak base के लिए करते हैं। It is use for weak acid and weak base. Second point है, वीक एसिड या वीक बेस वाटर में इनसॉल्युबल होता है, इसलिए यहाँ ऑर्गेनिक सॉल्वेंट का यूज़ कर रहे हैं। ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के यूज़ करने की वजह से end point detection easily observe होती है। ये हमारी थर्ड पॉइंट थी। अब देखते हैं disadvantage of non aqueous titration. सबसे पहले डिसएडवांटेज ये है कि Non aqueous titration में हम लोग ऑर्गेनिक सॉल्वेंट का यूज़ कर रहे हैं वाटर की जगह पे, जो कि बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट कॉस्टली होता है। और सेकेंड हमारी डिसएडवांटेज ये है कि वॉलेटाइल ऑर्गेनिक सॉल्वेंट फ्यूम का प्रोडक्शन करता है, फ्यूम्स का, जो क्या होता है, कार्सिनोजेनिक होता है नेचर में। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग Non aqueous titration में किस किस तरह का इंडिकेटर यूज़ करते हैं। तो तीन प्रकार का इंडिकेटर यूज़ करते हैं हम लोग। पहला है क्रिस्टल वायलेट, सेकेंड है क्यूनेल डाइन रेड एंड थर्ड होती है थाइमोल ब्लू। ये तीन तरह की इंडिकेटर हम लोग यूज़ करते हैं। अब देखते हैं हम लोग types of non aqueous titration. तो Non aqueous titration दो प्रकार के होते हैं, एसिडिमेट्री एंड सेकेंड है अल्कालीमेट्री। अब हम लोग देखते हैं एसिडिमेट्री एंड अल्कालीमेट्री क्या होती है। एसिडिमेट्री एंड अल्कालीमेट्री, इनका जो नाम रखा गया है वो है स्टैंडर्ड सॉल्यूशन के अकॉर्डिंग। जो भी हम लोग स्टैंडर्ड सॉल्यूशन यूज़ कर रहे हैं, ब्यूरेट में जो फिल करते हैं स्टैंडर्ड सॉल्यूशन, उसके अकॉर्डिंग नाम रखा गया है। अगर ब्यूरेट में एसिड फिल कर रहे हैं, यानी स्टैंडर्ड सॉल्यूशन अगर एसिड ले रहे हैं तो उसका नाम है एसिडिमेट्री। अगर स्टैंडर्ड सॉल्यूशन एसिड है तो जो हमारा सैंपल होगा वो बेसिक ड्रग होगा। वैसे ही अल्कालीमेट्री में जो हम लोग स्टैंडर्ड सॉल्यूशन यूज़ करेंगे, यानी जो ब्यूरेट में फिल करेंगे वो बेस होगा। अल्काली क्या होती है, बेस होती है। और जो हम सैंपल लेंगे वो एसिडिक ड्रग लेंगे। सेकेंड इसमें पॉइंट लिखना है कि एसिडिमेट्री का यूज बेसिक ड्रग के लिए होता है एंड अल्कालीमेट्री में हमें इधर लिखनी है अल्कालीमेट्री का यूज एसिडिक ड्रग के लिए होता है। अब दोनों का टाइट्रेंट लिख देंगे। एसिडिमेट्री में जो टाइट्रेंट यूज़ होगा वो परक्लोरिक एसिड होगा एंड अल्कालीमेट्री में जो टाइट्रेंट का यूज़ कर रहे हैं वो सोडियम मिथ ऑक्साइड या सोडियम इथ ऑक्साइड, इन दोनों में से किसी एक का यूज़ कर लेंगे। और जो सॉल्वेंट यूज़ करेंगे एसिडिमेट्री में हम लोग प्रोटोजेनिक सॉल्वेंट का यूज़ करेंगे। प्रोटोजेनिक सॉल्वेंट क्या थी हमारी, प्रोटॉन को डोनेट करने वाली प्रोटोजेनिक, उसका एग्जाम्पल था H C L, sulphuric acid या फिर एसिटिक एसिड। तो हम लोग कोई भी यूज़ करेंगे, जनरली हम लोग ग्लेशियल एसिटिक एसिड यूज़ करते हैं। एंड अल्कालीमेट्री में जो सॉल्वेंट यूज़ होगा वो प्रोटोफिलिक होगा, यानी कि प्रोटॉन को एक्सेप्ट करेगा। उसका एग्जाम्पल था D M F, dimethyl formamide, तो वो ले लेंगे हम लोग।
एसिडीमीट्री में जो हम लोग इंडिकेटर यूज़ करेंगे वो है crystal violet indicator and alkalimetry में हम लोग थाइमोल ब्लू इंडिकेटर का यूज़ करेंगे। अब हम लोग कुछ एग्जाम्पल देख रहे थे किस ड्रग के लिए हम लोग एसिडीमीट्री कर रहे हैं और किस ड्रग के लिए हम लोग अल्कालीमीट्री कर रहे हैं। तो क्लोराफेनरामाइन ड्रग के लिए, मॉर्फिन के लिए, इफिड्राइन के लिए, इसके लिए हम लोग एसिडीमीट्री करेंगे और एसिटाजोलामाइड के लिए हम लोग अल्कालीमीट्री करेंगे। सो, अब हमारी फार्मास्यूटिकल एनालिसिस की UNIT-2 कंप्लीट हो चुकी है।